चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन भी दबाएं ताकि नए वीडियोस की सूचनाएं आपको मिलती रहें। जय संतोषी माम दोस्तों, आपका स्वागत है। जानते हैं आज आपकी राशियां क्या कहती हैं और आपका दिन कैसा रहेगा। शुरुआत करते हैं आज के पंचांग से। 26 अगस्त 2024, दिन सोमवार, भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि प्रातः तीन बजकर उनतालीस मिनट तक रहेगी। इसके बाद नवमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। कृतिका नक्षत्र अपराह्न तीन बजकर पचपन मिनट तक रहेगा। इसके बाद रोहिणी नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। आज का राहु काल अर्थात दिन का सबसे अशुभ समय प्रातः सात बजकर पैंतालीस मिनट से नौ बजकर उन्नीस मिनट तक रहेगा। आज का अभिजीत मुहूर्त अर्थात दिन का सबसे शुभ समय दोपहर बारह बजकर तीन मिनट से बारह बजकर तिरपन मिनट तक रहेगा। आज चंद्रमा वृषभ राशि में संचार करेगा और सूर्य सिंह राशि में रहेंगे। कन्या राशि 26 अगस्त 2024, दिन सोमवार। आज अपने सिद्धांतों की व्याख्या और पुनर्मूल्यांकन का दिन है। आप पिछले निर्णयों के लिए खुद से और अपने साथी से भी सवाल कर सकते हैं। फिर भी आप उसके प्रति बहुत अच्छे बने रहेंगे और उससे भी बदले में यही उम्मीद रखेंगे। जब पुराने विचारों से कोई काम बनता दिखाई ना दे रहा हो तो नए विचारों को अपनाने में कोई हानि नहीं है। गृह स्थिति अच्छी बनी हुई है, सिर्फ अपनी प्रतिभा और क्षमता को पहचानने की जरूरत है। अपने किसी विशेष कार्य के लिए इनका उपयोग करें, आपको बेहतर परिणाम मिलेंगे। घर में सजावट संबंधित गतिविधियों में व्यस्त भी रहेंगे। किसी भी प्रकार की बड़ी खरीदारी करते समय विचार करने की आवश्यकता होगी। फिलहाल नया निवेश करने से परहेज रखना होगा। आपको वर्तमान स्थिति पर ध्यान देकर अपने आर्थिक पक्ष को मजबूत बनाने के लिए प्रयास करने होंगे। हर जरूरत पूरी होगी, लेकिन भविष्य में यदि कोई तकलीफ होती है तो उसे दूर करने की योजना बनाएं। व्यापार से जुड़े लोगों को पुराने क्लाइंट के जरिए बड़ा काम प्राप्त होगा। रिश्तों से संबंधित समस्याओं को दूर करने के लिए स्वभाव की नकारात्मकता को दूर करें। आध्यात्मिक मामले अभी आपके दिमाग में हैं। आप जवाबों की तलाश कर रहे हैं और अपने सपनों व अवचेतना को खोज रहे हैं। बुजुर्गों को नजरअंदाज न करें। ये समझें कि स्वास्थ्य आपके और आपके शरीर के बीच का हिस्सा है। विवाद या असहमति आपके रिश्ते को नुकसान पहुंचा सकते हैं। आज आपको विजेता की ट्रॉफी मिलने वाली है, इसलिए इस अवसर का सही उपयोग करें। यह समय प्यार और खुशी से भरा हुआ है, बस पूरे दिल से जीवन का स्वागत करें।
हमारी सबसे बड़ी कमजोरी हार मान लेना है। सफल होने का सबसे निश्चित तरीका है हमेशा एक और बार प्रयास करना। आज आप खाली समय का आनंद ले सकेंगे। विदेशों में स्थित आपकी संपत्ति आज अच्छे दामों में बिक सकती है, जिससे आपको लाभ होगा। अपनी बातों पर नियंत्रण रखें, क्योंकि इससे बड़े बुजुर्ग आहत हो सकते हैं। यह व्यर्थ की बात है। आपके समय को बर्बाद करने के लिए बेहतर है कि आप शांत रहें। याद रखें कि समझदारी भरे कार्यों से ही हम जीवन को अर्थ देते हैं। उन्हें महसूस करने दें कि आप उनका ख्याल रखते हैं। यात्रा के दौरान रोमांटिक संबंध को बढ़ावा मिलेगा। व्यस्त दिनचर्या के बावजूद भी आज आप अपने लिए समय निकाल पाने में सक्षम होंगे। खाली समय में आज कुछ रचनात्मक कर सकते हैं। अगर आप अपने जीवन साथी से स्नेह की उम्मीद रखते हैं तो यह दिन आपकी उम्मीदों को पूरा कर सकता है। अपने व्यक्तित्व को निखारने में समय लगाएं। आज का दिन आपके लिए मिश्रित रूप से लाभदायक रहेगा। नौकरी में आपके अधिकारों में वृद्धि होगी और आपको किसी नए पद की प्राप्ति हो सकती है। यदि आपको किसी काम को लेकर कोई समस्या चल रही है तो आप परिवार वालों से बातचीत करें। आपकी तरक्की के मामलों में आ रही बाधा दूर होगी। आप दिल से लोगों का भला सोचेंगे, लेकिन लोग इसे आपका स्वार्थ समझ सकते हैं। आपको परोपकार के कार्य से जुड़कर नाम कमाने का मौका भी मिलेगा। सावधान रहें, आय के साथ साथ खर्च भी रहेंगे। दिखावे की प्रवृत्ति से दूर रहें। संतान का व्यवहार आपकी चिंता का कारण बन सकता है, लेकिन समस्याओं का समाधान शांतिपूर्ण तरीके से निकालना होगा। बात करते हैं लव लाइफ की। पति पत्नी के बीच खुशनुमा संबंध रहेंगे। दोस्तों के साथ बहुत अधिक समय बिताना पारिवारिक सुख शांति को भंग कर सकता है। आज आप थोड़े चिड़चिड़े रहेंगे और हो सकता है आप अपनी भड़ास अपने साथी पर निकालें। आपको इस बात का एहसास होगा कि आपका व्यवहार अनुचित था, पर आपके लिए यह चुनौतीपूर्ण होगा कि आप उस दोस्त को नमन करें जिसमें आपके साथी का कोई कसूर नहीं है। अपने व्यवहार को नियंत्रित करना आपके लिए महत्वपूर्ण है। यदि आप ऐसा करने में असमर्थ हैं तो कुछ समय के लिए अपने साथी से दूर हो जाएं, अन्यथा आपके रिश्ते का अस्तित्व खतरे में पड़ सकता है। यदि किसी के साथ नजदीकियां बढ़ रही हैं तो आप इस सुंदर रिश्ते को लेकर बेहद उत्साहित हैं। आने वाले समय में आपको रोमांटिक पल और यौन सुख प्राप्त होंगे। धन खर्च करते समय सावधानी बरतें, क्योंकि घाटा हो सकता है। अपनी कौशल और बेहतरीन रवैये से आप लोगों को पूरी तरह संतुष्ट करेंगे। आज का दिन खुशियों और स्नेह से भरा है। अपने साथी को गले लगाएं और उसे धन्यवाद दें। अपने प्यार के साथ दूर का भी योग है, इसलिए आज से अपने खर्चों पर नियंत्रण रखें और जीवन के खास पलों को एक साथ जिएं। करियर की बात करें तो आप उन लोगों में से हैं जो अपने सपनों को पूरा करने के लिए किसी पर विश्वास नहीं करते।
दीर्घकालीन निवेश से भविष्य में आप लाभ पा सकते हैं। विनाश, डर या भय का आपके जीवन में कोई महत्व नहीं रहता और अपनी मेहनत का फल जल्दी ही आपको मिलेगा। आप सफलता और प्रतिष्ठा के रास्ते पर हैं। आज आपको वे अवसर मिलेंगे जिनका आप इंतजार कर रहे थे और आप अच्छे से जानते हैं कि आपको शीर्ष पर पहुंचने के लिए क्या करना चाहिए। इनके परिणामों से आप निराश नहीं होंगे। अच्छी सोच के साथ साथ अच्छे कार्य करना एक सच्चे इंसान की पहचान है। आज आपको अत्यधिक खर्चों का सामना करना पड़ सकता है, इसलिए नहीं कि वे खर्चे नहीं किए जा सकते, बल्कि इसलिए कि आप खुद उन खर्चों को करना चाहते थे। यह ठीक है कि आप अपने मुश्किल समय के लिए पैसे बचाते हैं, जो कि अच्छा काम है, लेकिन आज आप अपने या अपने किसी खास व्यक्ति के लिए एक छोटी पार्टी का आयोजन भी कर सकते हैं। व्यवसाय संबंधित योजनाओं को अब भी स्थगित रखकर वर्तमान पर ही ध्यान दें और ध्यान केंद्रित रखें। जल्द ही समय की चाल आपके अनुकूल होगी। ऑफिस में अपनी फाइलें संभाल कर रखें, क्योंकि आपका कोई सहयोगी भी इनका सदुपयोग कर सकता है। सेहत की बात करें तो आपकी खाने की आदतें कभी भी बहुत अच्छी नहीं रही हैं। आपके स्वास्थ्य को ठीक रखने की सभी नेक इच्छाएं और प्रयास मजेदार फास्ट फूड देखते ही धूल में मिल जाते हैं, लेकिन आप ऐसा करते नहीं रह सकते। जैसे मीठे स्नैक्स से बचना होगा, क्योंकि इससे आपको पेट की गंभीर समस्या हो सकती है। आज आपको अपने लिए उपयुक्त और अधिक स्वास्थ्य अनुकूल आहार योजना बनानी चाहिए। आज आपकी राशि के लिए क्रिप्टोकरेंसी में निवेश के बारे में सोचना शुभ रहेगा। कानूनी मामलों में सलाह लेना भी फायदेमंद हो सकता है। लग्जरी वस्त्रों की खरीदारी करना भी शुभ रहेगा। स्वास्थ्य और कल्याण पर ध्यान देना महत्वपूर्ण है। डिजिटल मार्केटिंग में नए प्रयोग करना भी शुभ रहेगा। रियल एस्टेट में निवेश के बारे में सोचना लाभदायक हो सकता है। शैक्षिक सामग्री का अध्ययन करना भी शुभ रहेगा। बीमा योजनाओं की समीक्षा करना भी शुभ रहेगा। ऑनलाइन व्यवसाय में नए कदम उठाना फायदेमंद हो सकता है। नई प्रौद्योगिकी की समीक्षा करना भी फायदेमंद हो सकता है। यात्रा की योजना बनाना लाभदायक हो सकता है। फिटनेस और बॉडी बिल्डिंग पर ध्यान देना महत्वपूर्ण है। सॉफ्टवेयर ट्यूटोरियल का अध्ययन करना भी शुभ रहेगा। नई ऑटोमोटिव तकनीक की समीक्षा करना फायदेमंद हो सकता है। घर सुधार के काम करना भी शुभ रहेगा। कैरियर विकास के नए अवसरों पर विचार करना लाभदायक हो सकता है। ई कॉमर्स व्यवसाय में नए कदम उठाना शुभ रहेगा। निवेश के नए अवसरों पर विचार करना लाभदायक हो सकता है।
व्यक्तिगत वित्त की योजना बनाना भी शुभ रहेगा। सौंदर्य और मेकअप में नए प्रयोग करना भी शुभ रहेगा। आज का उपाय, शिवलिंग पर बेलपत्र, दूध और सफेद फूल चढ़ाएं। ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ें और आपका दिन शुभ हो।